चैनल में आपका पुनः स्वागत है। आज हम भारतीय सिनेमा की दुनिया और अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली भारतीय फिल्मों की गिनती पर चर्चा करने जा रहे हैं। हम नंबर छह से शुरुआत करेंगे और शीर्ष स्थान तक जाएंगे। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। छठे नंबर पर हमारे पास 2023 की फिल्म Pathaan है। शाहरुख खान, दीपिका पादुकोण और जॉन अब्राहम अभिनीत इस एक्शन से भरपूर थ्रिलर ने बॉक्स ऑफिस पर तूफान ला दिया है और दुनिया भर में अनुमानित एक हजार बावन रुपए पचासी पैसे करोड़ की कमाई की है। फिल्म के हाई टेन दृश्यों और स्टारस्टडेड कलाकारों ने इसे दर्शकों के बीच पसंदीदा बना दिया है। पांचवें नंबर पर जो फिल्म है वो है फिल्म जवान। एक मनोरंजक कहानी और शानदार अभिनय और शाहरुख खान की दोहरी भूमिका के साथ जवान ने दुनिया भर में अनुमानित एक हजार एक सौ बासठ रुपए आठ पैसे करोड़ की कमाई की है। यह फिल्म साल 2023 में शाहरुख खान की दूसरी 1000 करोड़ से ज्यादा कमाने वाली फिल्म है। चौथे नंबर पर आती है केजीएफ 2। ब्लॉकबस्टर केजीएफ का यह सीक्वल है और दुनिया भर में अनुमानित एक हजार दो सौ पैंतीस रुपए बीस पैसे करोड़ की कमाई की है। अपने जबरदस्त एक्शन दृश्यों और आकर्षक कथानक के साथ केजीएफ 2 फीट ने दुनिया भर के दर्शकों को मंत्रमुग्ध कर दिया है। तीसरे नंबर पर है फिल्म आरआरआर। बाहुबली का निर्देशन करने वाले दूरदर्शी एस एस राजामौली द्वारा निर्देशित इस महाकाव्य कहानी ने दुनिया भर में अनुमानित एक हजार दो सौ छत्तीस रुपए करोड़ की कमाई की है। फिल्म के शानदार दृश्यों और दमदार अभिनय ने फिल्म दर्शकों के दिलों में एक खास जगह बना ली है। इस फिल्म को इसके एक्शन दृश्यों और सिनेमैटोग्राफी के लिए पूरी दुनिया में सराहा गया है, खासकर उस दृश्य को जहां जानवर ट्रक से बाहर आते हैं। दूसरे स्थान पर बाहुबली 2 फीट है। एस एस राजामौली द्वारा निर्देशित इस महान कृति ने दुनिया भर में अनुमानित एक हजार आठ सौ दस रुपए करोड़ की कमाई की है। फिल्म की भव्यता, सम्मोहक कहानी और आश्चर्यजनक दृश्यों ने इसे एक बड़ी सफलता बना दी है। और अंत में अब तक की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म दंगल है। आमिर खान अभिनीत इस प्रेरणादायक स्पोर्ट्स ड्रामा ने दुनिया भर में अनुमानित 2024 रुपए करोड़ की कमाई की है। दंगल ने अपनी सशक्त कहानी और शानदार अभिनय से विश्व स्तर पर दिलों को छू लिया है। अब तक की शीर्ष छह सबसे ज्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्में आपकी पसंदीदा कौन सी है? मुझे नीचे कमेंट में बताएं। अधिक रोमांचक वीडियोस के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।